हेलो एवरीवन जैसे कि हम सभी देखते हैं कि हमारे जो गमले होते हैं, उनकी सतह पर इस तरह का हरा या काले रंग का एक जिसे हम fungus कहते हैं, हिंदी में से काई भी बोलते हैं ये ये बन जाता है। तो ये क्या चीज़ है और इससे हमारे पौधों को कितना नुकसान पहुँचता है, अगर इसके बारे में बात करूँ तो अगर आपके मिट्टी में ये fungus बन रही है तो इसका मतलब ये है कि आपकी मिट्टी में जान है, क्योंकि ये fungus भी इकोसिस्टम का ही एक पार्ट है। आपने देखा होगा कि आप अगर मरुस्थल या रेगिस्तान या डेजर्ट जैसे इलाके में जाएँ तो वहाँ की मिट्टी में आप इस तरह के fungus को बनते हुए नहीं देखेंगे। तो ये जो fungus बन रही है, ये हमारे पौधों को कितना नुकसान पहुंचाती है, अगर इसके बारे में बात करूँ मैं तो जो अगर आपका पौधा बड़ा है और इस तरह से fungus बनता है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि तुरंत आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। बहुत दिनों तक अगर अगर उसमें ऐसी fungus बनने दे, देंगे और जैसे बहुत मोटी लेयर हो जाएगी, तब धीरे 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 वो आपके पौधे के तने को गला सकती है। लेकिन अगर आप सीडलिंग लगाएँ, उस समय ये fungus आपकी सीडलिंग डेवलप होने में बहुत प्रॉब्लम कर सकती है सीडलिंग में, क्योंकि जब स्टार्ट हमारे बीज से जो नया फुटाव होता है वो ये डिस्टर्ब कर देता है। वैसे अदरवाइज़ आप अगर अपने सभी पॉट्स में रेगुलर गुड़ाई करते रहें तो यही बस fungus को रोकने के लिए सफिशेंट है। लेकिन फिर भी हम लोगों ने देखा है जैसे कि बारिश का टाइम और जाड़ों में fungus ज़्यादा बनती है, क्योंकि इस समय ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है एटमॉस्फेयर में, और उसमें भी स्पेशली बारिश के टाइम पर ये fungus बहुत ज़्यादा बनती है। तो अब मैं आज इसी fungus को दूर करने के लिए आप अपने किचन से क्या घरेलू चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं और ये जो वो बहुत इफ़ेक्टिव भी हैं। वैसे तो मार्केट में आपको बहुत सारे केमिकल मिल जाएँगे, मैं भी यूज़ करती हूँ fungicide का, लेकिन fungicide बार बार नहीं यूज़ करना चाहिए। जैसे मैंने पॉट में जब अपने पौधे लगाए तब मैं एक बार दे देती हूँ fungicide अगर दिया तो, और अगर गर्मी का टाइम है तो उसे भी आप स्किप कर सकते हैं। अच्छी तरह से अपनी आ, मिट्टी को धूप में धूप दिखा लें जिससे वो सोलराइज़ हो जाती है। बार बार अगर आप fungicide का यूज़ करेंगे तो क्या होगा, इस fungus के साथ साथ हमारे पौधों में बहुत सारे इतने ज़रूरी माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं जो हमारे पौध मतलब पौधे की ग्रोथ के लिए और हमारी मिट्टी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी कंपोनेंट हैं, आप बोल सकते हैं। ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, मतलब सिर्फ fungus के अलावा इसके जो हम अपनी आँखों से देख नहीं सकते, काफ़ी सारे इसके अंदर इस तरह के लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारे मिट्टी के अंदर मौजूद होते हैं। तो अगर हम बहुत ज़्यादा fungicide का यूज़ करेंगे तो ऑब्वियसली हमारी मिट्टी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं।
तो अब मैं आपसे बात करूँगी कि इस fungus को रिमूव करने के लिए आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। सबसे पहला तो यही कि आप इस तरह से आप अपनी सॉइल को अच्छी तरह से गुड़ाई कर दें और आप चाहें तो ऊपर की लेयर को इस तरह से ऊपर से रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद फिर अच्छी तरह से डिग कर लें तो ये भी बहुत एक अच्छा इफ़ेक्टिव वे है। इससे बहुत जल्दी फिर आपकी fungus लौट के नहीं आती है। लेकिन आप इस मिट्टी को फेंके भी ना, इसे कंपोस्ट बिन में डाल सकते हैं या फिर आप इसे धूप दिखा दीजिए दो तीन दिन की अच्छी, फिर आप अपनी किसी दूसरी जब पॉटिंग सॉइल बनाने जा रहे हैं उसमें उसे मिक्स कर सकते हैं। तो एक मेथड तो ये हो गया fungus से मुक्ति पाने का। लेकिन कई पौधे जैसे पोर्चुलाका पर्सलेन हो गया, वो भी बारिश के टाइम पे बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। इनमें गुड़ाई करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि आपका पूरा पॉट ये कवर कर लेते हैं, लेकिन fungus इसमें भी बनती है। तो फिर इस समय हमको कुछ ऐसा आ, मतलब देना ही पड़ता है जिससे हमें fungus दूर करने में सहायता हो। तो आज मैं आपको वो बताने वाली हूँ कुछ और आपके किचन से मिलने वाले ऐसे कुछ चीज़ें जिससे आप अपनी पौधे की इस समस्या को दूर कर सकते हैं। ये आपके पौधों में fungicide के साथ साथ खाद का भी काम करेंगी। चलिए देखते हैं। तो ये हैं तीन चीज़ें। इसमें इसका तो आप रंग देख के ही पहचान गए होंगे, ये हल्दी है और ये एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल है, हम सभी जानते हैं। हम भी थोड़ा सा कटने छिलने पे इसका यूज़ कर चुके हैं और देख चुके हैं, ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। इसके साथ साथ ये है मेरे पास वुड ऐश। वुड ऐश भी बहुत अच्छा एंटी फंगल प्रॉपर्टी रखता है अपने पास। ये भी आपके पौधों को fungus लगने से बचाता है। और ये तीसरी चीज़ है, ये है हमारे किचन से मिलने वाली दालचीनी, जिसे मैंने थोड़ा सा ग्राइंड करके पाउडर फॉर्म में ले लिया है। तो दालचीनी तो हम जानते ही हैं काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट भी रखती है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें बहुत अच्छा एंटी फंगल एक प्रॉपर्टी है, जो अगर आप अपने पौधों में अगर इसका इस्तेमाल करें तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। और अगर तीनों में से किसी एक को चूज़ करने को अगर मैं बोलूँ तो दालचीनी का आप यूज़ करें, क्योंकि सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट मैंने दालचीनी का देखा है। और इन तीनों ही चीज़ को अगर आप यूज़ करते हैं तो ये आपके पौधों में एंटी फंगल के साथ साथ एज अ कंपोस्ट का भी काम करेंगी, क्योंकि ये तीनों ही ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पौधों से प्राप्त हुई हैं। तो ऑब्वियसली एक पौधे को बड़ा होने में जितने भी माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं उन, उनमें का काफ़ी अंश इनके अंदर मौजूद है, तो हम इन्हें वापस अपनी मिट्टी में मिला के अपने फिर से नए पौधों को दे दे सकते हैं इस तरह से। तो दालचीनी एक बहुत ही अच्छा और बेहतरीन उपाय है अपने पौधों में fungus दूर करने के लिए।
अब मैं बात करती हूँ इन्हें आप यूज़ कैसे कर सकते हैं। आप चाहें तो ये तीनों ही पदार्थ को अलग-अलग भी, जो भी आपको सही लगे। वैसे मैंने फर्स्ट ऑप्शन नंबर पे दालचीनी को यूज़ करने को बोला है, सबसे ज़्यादा वो लाभकारी होता है। अब आप दालचीनी, राख या हल्दी को ऐसे करके इस मतलब अलग-अलग भी अपने पौधों में चाहे तो इस तरह से दे सकते हैं। अगर इसके अलावा एक और ऑप्शन ये बनता है कि अगर आपके आप चाहें तो इन तीनों को ही मिक्स करके, अगर आपके पास तीनों ना हो तो अगर आपके पास हल्दी और दालचीनी तो ज़रूर होगी, तो आप इन दोनों को भी मिक्स करके इस तरह से अपने पौधों के आ, चारों तरफ छिड़क सकते हैं, क्योंकि ये खाद का भी काम करता है तो आप इसे, और ऑर्गेनिक है तो आप चाहें, वैसे एक एक चम्मच सफिशेंट है अगर सिर्फ आप fungus दूर करने के लिए दे रहे हैं। वैसे आप दो से चार चम्मच तक भी इसे दे सकते हैं। ये आपके पौधे को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी, उल्टा आपको फ़ायदा ही करेगी। इसके अलावा आप चाहें तो अगर आपके पास तीनों चीज़ें अवेलेबल हों, क्योंकि राख में बहुत अच्छी क्वांटिटी में पोटेशियम भी होता है, पोटाश भी होता है, तो ये तो बिल्कुल एक कंप्लीट हमारी खाद बन गई। दालचीनी में हमें मैग्नीशियम मिल जाएगा, कैल्शियम मिल जाएगा, फास्फोरस भी हमें मिल गया है, काफ़ी हल्दी में भी इस तरह से काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट हैं। तो एक ये कंप्लीट हमारा खाद आ, कम fungicide का हमारा ये काम कर रहा है। इस तरह से मिक्स करके आप अपने पौधे के चारों तरफ इसे डाल सकते हैं और उसके बाद इसे गुड़ाई कर दीजिए, बस सिंपल। अब एक चीज़ और शेयर करना चाहूँगी, जैसे हम लोग अपने गार्डन में बहुत से खाने वाली चीज़ें लगाते हैं तो उसमें ऑब्वियसली केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ और पेस्टिसाइड यूज़ करने को हम थोड़ा सा ही चखते हैं, तो उस समय भी इस तरह की रेमेडी बहुत अच्छी कारगर होती हैं। आप सिंपल अपने पौधों में चींटियाँ और किसी भी छोटा मोटा इन्फेस्टेशन दूर करने के लिए ये दालचीनी और राख को इस तरह से अपने पौधों के ऊपर चारों तरफ से छिड़क दें और उसकी सॉइल में भी मिक्स कर दें। ये चींटियों से बहुत इफ़ेक्टिवली आपके पौधों को बचाएगी और इसके साथ साथ आपके पौधों को बहुत सारे रोगों से भी मुक्त रखेगी। और फिर आप शाम के टाइम पे ये कीजिए, अगले दिन आप इसे बस इस तरह से धो दीजिए अपने पौधे को। तो ये एक बहुत ही इफ़ेक्टिव ऑर्गेनिक तरीका है अपने पौधों को हेल्दी बनाए रखने के लिए। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.